दिवाली से पहले घर लाएं ये साथ चीजे मिलेगा धेर सारा पैसा 12 नवंबर से पहले आप कुछ खरीदारी जरूर कर लें जोतिश शास में बताया गया है कि दिवाली से पहले साथ चीजे लाने से मातारानी की कृप्या होती है दिवाली पर माता लक्ष्मी और भगवान गनपती की पूजा करें मालक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए घर में स्रियंद्र की अस्थापना और पूजा की जाती है इस साल 12 नवंबर को दिवाली है सब लोग चाहते हैं कि मालक्ष्मी पर उनकी किर्पा बरसे लेकिन जोदिश सास में बताया गया है कि दिवाली से पहले ये साथ चीजे खर दी जाए तो खूब धनवर्सा होगी सबसे पहली चीजे लक्ष्मी गनेश की प्रतिमा दिवाली के शुब देवार पर माता लक्ष्मी और भगवान गनपती की पूजा होती है यदि आप दिवाली से पहले इनकी प्रतिमा को घर के अस्थापित कर दे तो आपको काफी लाब होगा नए वस्ट दिवाली पर पुरानी चीजों को साथ किया जाता है घर में पर एक कच्रों को नश्ट किया जाता है और नई चीजें खर दी जाती है दिवाली से पहले परिवार के सभी सदस्यों के लिए नए कप्रे खरीद ले या अत्यंग शुब माना गया है धर्म ग्रंतों में दर्ज है कि मातालक्ष्मी समूंद्र से उत्पन हुई है इन्हीं समूंद्रों से कौडी भी निकलती है माना जाता है कि कौडी असानी से धन खीच लेती है सास में कौडीयों को मालक्ष्मी से जुरा माना गया है कौडीयों को धन के साथ ही रखे दिवाली से पहले अच्छी सेहत और समपन लाइफ स्टाइल के लिए 11 गोमती चक्र लेकर आए दिवाली वाले दिन इन चक्रों को पीले कपड़े में बांध कर तीर जोडी या लौकर में रख दे ताकि मालक्ष्मी की लिप से बरकत हो दिवाली से पहले सोलस रिंगार का समान खईदा जाए इसे बेहत ही सुभ माना जाता है यदि महिलाए लाल रंकी शारी खड़िती है तो इसे भी मालक्ष्मी माप्रसन होती है देवी लक्ष्मी को प्रसन करने के लिए घर में स्रियंद के अस्थापना और पूजा की जाती है स्रीयंत्र में मालक्ष्मी तो होती ही है साथ ही 33 अन्य देवी देवताओं के चित्र बने हुए होते हैं इसे घर लाने से भागे खुलता है मान्यता है कि छोटा नार्यल लाने पर मालक्ष्मी की किर्पा होती है ये नार्यल आम नार्यल से अकार में छोटा होता है एक लाल रंगे कपरे में 11 छोटे नारियलो को लपेट कर अपनी तीजोरी में रख दे आपके घर में खूब बरकत होगी